Hello everyone, welcome to Chartered Education. आज था सीएमए इंटरमीडिएट का ग्रुप वन का पेपर नंबर सेवन डायरेक्ट टैक्सेशन का। डायरेक्ट टैक्सेशन आपको पता ही है, वन ऑफ द ट्रिकिएस्ट और टफेस्ट पेपर रहता है अगर ग्रुप वन की बात करें। इस पेपर में जो है ग्रुप वन के स्टूडेंट के कंपेरेटिवली कम मार्क्स आते हैं एज कंपेयर टू जो उनके बाकी पेपर्स रहते हैं ग्रुप वन में। इस बार के डायरेक्ट टैक्सेशन के पेपर की बात करें तो इसमें जो आपको house property plus residential status का कंबाइंड क्वेश्चन देखने को मिला। फिर इसमें आपको सैलरी में से भी क्वेश्चन देखने को मिला, डिडक्शन में से भी क्वेश्चन देखने को मिले और सभी टोटल इनकम निकालते हुए पूछे गए थे। ऐसा नहीं कि पेपर स्कोरिंग इसमें काफ़ी ज़्यादा स्कोरिंग पार्ट भी रहते हैं। होप करता हूँ आपने वो क्वेश्चन सेलेक्टिवली अच्छे से करे हो और आप अच्छे नंबर से एग्जामिनेशन को स्कोर कर सकें। बाकी आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपका पेपर कैसा गया। अगर स्टूडेंट की रिव्यू की बात करें तो इतने परसेंट स्टूडेंट को जो है पेपर ईजी, एवरेज और टफ लगा। आप भी इस पोल का हिस्सा बन सकते हैं। Chartered Education के Telegram चैनल में डेली बेसिस में पोल कंडक्ट करवाया जाता है और Chartered Education के Telegram चैनल में आपको जो है पेपर अपलोडेड भी मिल जाएगा। Link in the description box as well as pin comment. बाकी जब जून 23 में जब न्यू स्कीम में एग्जामिनेशन होंगे तब तो डायरेक्ट टैक्सेशन का जो पेपर होगा वो भी डायरेक्ट टैक्स का नहीं रह जाएगा, उसमें direct tax plus indirect tax taxation का पेपर रह जाएगा सिर्फ, जिसमें आपको डायरेक्ट टैक्स भी पढ़ना पड़ेगा और इनडायरेक्ट टैक्स भी पढ़ना पड़ेगा। अब आपका पूरा फोकस होना चाहिए आपके नेक्स्ट पेपर में। अगर आप बोथ ग्रुप दे रहे हैं तो पेपर नंबर 11 इनडायरेक्ट टैक्सेशन, और अगर आप सिंगल ग्रुप दे रहे हैं तो आपके लास्ट पेपर में पेपर नंबर 8 कॉस्ट अकाउंटिंग में। बेस्ट विशेस आपके अपकमिंग पेपर्स के लिए। और एट द एंड में अगर आप चैनल में नहीं तो चैनल को SUBSCRIBE करके ऑल नोटिफिकेशन बेल बंद करना ना भूलेगा, क्योंकि यूट्यूब में एक मात्र चैनल है जिसमें आपको जस्ट CMA course related updates announcement देखने को मिल जाती है। Thank you so much for watching the video.